So guys, finally Samsung Galaxy S21 FE 5G smartphone को फिर से 2023 में लॉन्च किया जा रहा है और यहां पर जो आपके सामने इसका लुक है वो एग्जैक्ट सेम देखने को मिलने वाला है, क्योंकि ये जो स्मार्टफोन है इसको ऑलरेडी एक साल पहले लॉन्च कर दिया गया था। अब यहां पर कुछ अपडेट्स के साथ में यहां पर इस स्मार्टफोन को लॉन्च किया जा रहा है और ये भी बता दूं कि आपको जुलाई के इसी मंथ के अंदर कभी भी लॉन्च होता दिखाई देगा। और आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि क्या अपडेट्स और क्या प्राइस देखने को मिलेगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं डिस्प्ले की। तो यहां पर आपको 6.4 इंच की dynamic AMOLED 2x 120 Hz refresh rate के साथ में HDR10+ का सपोर्ट मिलेगा डिस्प्ले में। साथ में यहाँ पे आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस का भी डिस्प्ले को प्रोटेक्शन मिलेगा। साथ में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिलेगी। Android 12 out of the box देखने को मिलेगा और यहाँ पर एंड्रॉइड 13 अभी अपडेट के साथ में चल रहा है। बात कर लेते हैं यहाँ पे इसके प्रोसेसर के बारे में दोस्तों। तो यहाँ पर बहुत बड़ा गेम खेला गया है इस साल के अंदर। तो यहाँ पर आपको जो प्रोसेसर है वो यहाँ पर आपको Qualcomm Snapdragon 888 5G 5nm technology पर जो बेस्ड है 5G के साथ, वो आपको इस बार देखने को मिलेगा। हालांकि हम बात करें पहले वाले वेरिएंट्स की तो वहां पर आपको एक्सिनोस यानी कि samsung की तरफ से आने वाला जो प्रोसेसर था उनका खुद का वो मिलता था, बट यहां पर अब आपको इस मंथ के अंदर 2023 में फिर से ये देखने को मिलेगा स्नैपड्रैगन 888 5G। बात कर लेते हैं यहाँ पे अदर चीज़ों के बारे में। तो यहाँ पर आपको इंटरनल स्टोरेज कम से कम 128 GB की मिल जाती है, 6 GB वाला रैम मिल जाता है, उसके बाद 8 GB वाला रैम भी मिल जाता है और वेरिएंट्स ऐसे बढ़ते रहते हैं 256 GB तक। ठीक है, बात कर लेते हैं कैमरा सेटअप की। तो यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा का सेटअप मिलता है, जहाँ पर आपको 12 + 12 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है, 8 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है, जहाँ पर आपको टेलीफोटो मिलता है, अल्ट्रा वाइड एंगल मिल जाता है, जहां पर आपको OIS, optical zoom और सारे फीचर्स जितने भी दुनिया भर के होते हैं वो सारी चीजें देखने को मिलेगी। साथ में LED flash light, auto HDR, panorama features सारे मिलेंगे। वीडियो भी आप कम से कम 4K 30 FPS, 60 FPS पे बना सकते हैं, 1080 पे बना सकते हैं, 720 बना सकते हैं। HDR का सपोर्ट है, EIS का सपोर्ट है। साथ में हम बात करें सिंगल फ्रंट कैमरा की तो यहाँ पर आपको 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है। 3.5 mm ऑडियो जैक देखने को नहीं मिलता। लाउड स्पीकर काफी अच्छा मिलेगा आपको, स्टीरियो स्पीकर है। साथ में यहाँ पे आपको वाईफाई 6 का ऑप्शन मिल जाता है, ब्लूटूथ 5 मिल जाता है। तो ये काफी अमेजिंग चीजें आपको देखने को मिल जाती है, जैसे USB Type C, OTG, face unlocking का ऑप्शन, फिंगर इन डिस्प्ले वाला ऑप्शन मिल जाता है। बात करें बैटरी की तो 4500 mAh की बैटरी मिल जाती है, 25 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, जो कि इसे अभी इनको एटलीस्ट थोड़ा इंप्रूव करना चाहिए। रिवर्स वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें बेसिकली आपको देखने को मिल जाती है दोस्तों। और यही जितने भी आपको स्पेसिफिकेशंस मैंने बताए यही आपको इस वाले स्मार्टफोन्स के अंदर देखने को मिलेंगे। और अगर जो चेंज आपको देखने को मिलेगा वो होगा सिर्फ प्रोसेसर का, जहां पर इस बार इंडिया के अंदर स्नैपड्रैगन 888 5G को ही यूज करके लॉन्च किया जाएगा। एक्सिनोस को इसलिए रिप्लेस किया जा रहा है दोस्तों क्योंकि जब वो लॉन्च हुआ था उसके अंदर काफी हीट इशू हुआ था, तो हीटिंग इशू के कारण और काफ़ी अदर चीज़ों के कारण बहुत सारी कंप्लेंट्स आई थी, जो कि एक्चुअली में ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं रहा था। बट आज के टाइम के हिसाब से अगर आप प्राइस को देखते हुए अगर कोई बढ़िया स्मार्टफोन और एक कॉम्पैक्ट स्मार्टफोन खरीदना चाहते हैं तो samsung का galaxy S21 FE 5G Exynos के साथ में 30-40 हज़ार का मिलता है आज भी फ्लिपकार्ट पे या अमेजॉन पे। आपको मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से आप जाकर देख सकते हैं। तो अगर आपको वो लेना है तो वो ले सकते हैं, नहीं तो हम बात करें इसके फाइनली प्राइस की तो ये मान के चलिए आपको कम से कम 50,000 के करीब ये लॉन्च होता दिखाई देगा इस प्राइस रेंज के अंदर।
अब बजट के ऊपर डिपेंड करता है और आपकी डिमांड के ऊपर डिपेंड करता है कि क्या एक्चुअली में आप इस स्मार्टफोन को खरीदना चाहेंगे, और अगर खरीदना चाहते हैं तो आप ये स्मार्टफोन एक बार देख सकते हैं। बाकी आपके क्या ओपिनियंस हैं मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। तब तक के लिए गाइस बने रहे मेरे चैनल के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए tata, take care, bye bye, जय हिंद।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.